मोधी सरकार के चार साल के कारेकाल को कॉंग्रेस पार्टी विश्वास घाद दिवस के रूप में मना रही है। प्रदेश कॉंग्रेस पदादिकारी ने राजभौन के समक्ष धरना देकर विरोध परदर्शन किया है। जार्खन के निताओं ने मोदी सरकार के चार साल के कारेकाल को जुमलेबाजी का कारेकाल माना है। आपको बता दे कि धरना दे रहे निताओं ने किन सरकार को जमकर कोशा। जार्खन कॉंग्रेस परदेश अध्यक्ष डाक्टर अजय ने कहा कि मोधी सरकार चार साल सिर्फ जुम्लेबाजी में गुजारती। जनता मोधी सरकार से तरस्त है और महागाई की मार छेल रही है। बीजेपी सिर्फ जनता को बर्गलाने के अलावा कुछ काम नहीं कर रही ह राजी में जनता पानी के लिए परसान है और सरकार मस्त है। इधर पेट्रोल डीजल की दाम आस्मान चू रही है। सरकार इस पर भी मौन है। मोधी सरकार जनता के हर वादों पर नाकाम रही है। युवा बेरोजगारी की मार छेल रही है। साथ ही डक्टर अजय ने कहा क कि वो दिन दूर नहीं जब जनता मोधी सरकार को उखाड फेकने का काम करेगी।